तो क्या हाल है मेरे भाइयों के, सब बढ़िया है ना? साल 2024 स्टार्ट हो गया है और इस साल आपको देखने को मिलेंगे बहुत सारे नए नए स्मार्टफोन्स। अगर मैं बात करूं 40,000 रुपीज़ वाला प्राइस सेगमेंट, वेल ये प्राइस सेगमेंट एक बहुत ही ज़्यादा हॉट सेलिंग बन चुका है because 2023 में आप सबने इस प्राइस सेगमेंट में दबा के शॉपिंग करी और बहुत सारे स्मार्टफोन्स परचेज करे। सबसे पहले तो Tech4mob की पूरी टीम की तरफ से आप सबको मैं विश करना चाहूँगा हैप्पी न्यू ईयर। और 2024 में आपको जो जो चाहिए, वैसे एक लड़के को क्या चाहिए होता है, एक लड़की, एक गाड़ी और एक अच्छा स्मार्टफोन। लड़की मिले ना मिले, गाड़ी मिले ना मिले, लेकिन आज इस वीडियो में मैं आपको एक कमाल का स्मार्टफोन आप ही के प्राइस सेगमेंट में बता के जाऊंगा, जिसका कैमरा भी बेस्ट होगा और जिसका बैटरी बैकअप भी बेस्ट होगा। और आपका बजट अगर 40,000 रुपीज़ है तो वीडियो को लाइक करके बस चैनल को सब्सक्राइब कर दो। अगर मैं 2023 के कुछ स्मार्टफोन्स की बात करूं तो मेरे को काफ़ी दिनों से कमेंट्स आ रहे थे कि भाई फ्लिपकार्ट पे सेल चल रही है, सैमसंग S22 जो स्नैपड्रैगन 8 जेन 1 के साथ आता है वो फ़ोन thirty six thirty seven thousand rupees का मिल रहा है, क्या वो Best Camera Phone है? यस, बिल्कुल, इस प्राइस सेगमेंट में उसका कैमरा बेस्ट है। लेकिन क्या वो फ़ोन लेना चाहिए? मैं आपको रिकमेंड नहीं करूंगा। बड़ा सिंपल सा जवाब, क्योंकि फ़ोन में बैटरी बैकअप अच्छा नहीं मिलता। जब आप ज़्यादा फोटोज़ कैप्चर करोगे, फोर के वीडियोज़ रिकॉर्ड करोगे तो बैटरी बैकअप भी तो अच्छा होना चाहिए। उसके बाद 2023 में हमने OnePlus 11R देखा, नथिंग फ़ोन 2 का प्राइस ड्रॉप होते हुए देखा, 40,000 रुपीज़ से कम में मिलने लग गया था। बट कैमरा उन दोनों फ़ोन्स का मैं डिसेंट कह सकता हूँ, बट इस प्राइस सेगमेंट में बेस्ट नहीं है। अब 2024 में आप बहुत सारे नए नए स्मार्टफोन्स लॉन्च होते हुए देखोगे, आपको काफ़ी इंटरेस्ट भी आएगा। लेकिन जब बात आएगी कि आपको चाहिए एक Best Camera Phone, तो नथिंग हो गया, वन प्लस हो गया, दो ऐसे स्मार्टफोन ब्रांड्स जो अच्छा सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस देते हैं, अच्छा प्रोसेसर देते हैं, value for money smartphones launch करते हैं। इसके अलावा मोटोरोला के फ़ोन्स भी मैंने आपको काफ़ी सारे रिकमेंड करे थे 2023 में, बट मोटोरोला के फ़ोन्स में भी एक ही इशू रहता है कि कैमरा उतना अच्छा परफॉर्म नहीं कर पा रहा। हमारे पास ले दे के दो स्मार्टफोन्स ब्रांड्स बचते हैं, एक है सैमसंग और दूसरा है एप्पल। और जो फ़ोन मैं आपको आज इस वीडियो में बेसिकली रिकमेंड करने वाला हूँ, उसको लेके काफ़ी सारे भाइयों ने मेरे से ये भी पूछा था, क्या 2024 में इस स्मार्टफोन को परचेज करने का कोई सेंस भी बनता है? जवाब है हाँ, बिल्कुल। वेल, मैं बात कर रहा हूँ iPhone 13 की, दो साल पुराना स्मार्टफोन। और इससे पहले आप लोग गुस्सा हो जाओ, नीचे कमेंट्स में बोलो 2024 में कमाल के फ़ोन्स लॉन्च होने वाले हैं वन प्लस की तरफ से, मोटोरोला की तरफ से, नथिंग की तरफ से, तो आप इतने पुराने दो साल पुराने फ़ोन के बारे में बात क्यों कर रहे हो? फ़ोन बेशक दो साल पुराना है, लेकिन इसकी परफॉर्मेंस आज भी 2024 में जो फ़ोन्स लॉन्च होने हैं इस सेगमेंट में, उसको टक्कर दे सकता है, इतना केपेबल है ये फ़ोन। बेफालतू में अगर आप गूगल मैप्स यूज़ कर रहे हो, वीडियो कॉल्स पे हो और गेमिंग कर रहे हो तो बहुत ज़्यादा हीट नहीं होता, थोड़े बहुत हीट सारे स्मार्टफोन्स होते हैं, तो कंसिस्टेंट परफॉर्मेंस आपको दे देगा, बढ़िया गेमिंग परफॉर्मेंस दे देगा। ए फिफ्टीन बायोनिक चिप, ये प्रोसेसर iPhone 13, iPhone 14 में हमें देखने को मिला और क्या कमाल का प्रोसेसर लॉन्च किया था एप्पल ने। बहुत ही कंसिस्टेंट, बहुत ही स्टेबल परफॉर्मेंस। मतलब अगर iPhone 14 Pro में जिसमें ए सिक्सटीन चिपसेट का यूज़ हुआ था, उससे कम हीट होते थे iPhone 13 Pro series.
इतने स्टेबल, इतने बढ़िया परफॉर्मेंस के साथ आपको और क्या चाहिए जब सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस भी बहुत अच्छा दे देता है एप्पल। फोर जी बी की रैम बहुत अच्छी है, रैम मैनेजमेंट फ़ोन का अच्छा है। मतलब डे टू डे लाइफ में कोई भी टास्क परफॉर्म करना हो आपको iPhone 13 किसी भी तरीके की दिक्कत नहीं देगा। दो मेन रीजंस जिसकी वजह से आपको ये फ़ोन मैं रिकमेंड कर रहा हूँ अंडर 40,000 रुपीज़। इसका जो कैमरा है वो बहुत स्टेबल और बहुत कंसिस्टेंट परफॉर्म करता है। अगेन ये दो वर्ड्स इस वीडियो में आपको रिपीट होते हुए दिख रहे हैं, रीज़न है उसके पीछे। आप ब्राइट डे लाइट में जब फेस पे डायरेक्ट सनलाइट आ रही है तब पिक्चर्स कैप्चर करके देखना, ह्यूमन सब्जेक्ट ओवर एक्सपोज नहीं हो रहा होता है। आप इसे पोर्ट्रेट शॉट्स कैप्चर करके देखना, most of the time edges properly detect करेगा। एंड जितने भी एंड्रॉयड फोन्स आते हैं थर्टी से फोर्टी थाउजेंड रुपीज़ के सेगमेंट में, हाँ सैमसंग एस ट्वेंटी टू को एक बार इग्नोर करता हूँ, उसके अलावा जितने भी फ़ोन्स आते हैं सबसे नेचुरल बैकग्राउंड ब्लर आपको इसके पोर्ट्रेट शॉट्स में देखने को मिलेंगे। मतलब बहुत अच्छे पोर्ट्रेट शॉट्स आप ले सकते हो, काफ़ी शार्प आप मैक्रो शॉट्स कैप्चर कर सकते हो, डायनामिक रेंज बहुत अच्छी देखने को मिलती है। ये थोड़ी सी हाई कॉन्ट्रास्ट इमेजेस कैप्चर करता है तो डार्क एरियाज आपको कभी-कभी थोड़े से अंडर एक्सपोज लग सकते हैं, बट इस तरीके की इमेज क्वालिटी एक्चुअली में काफ़ी सारे लोगों को पसंद भी आती है, तो थोड़ा सा पर्सनल प्रेफरेंस पे डिपेंड करता है। लेकिन अगर आप किसी सब्जेक्ट की इमेज थोड़े डिस्टेंस से कैप्चर कर रहे हो, मेन बात है वो सब्जेक्ट शार्प होना चाहिए एंड काफ़ी शार्प पिक्चर्स ही कैप्चर कर लेता है। आप लो लाइट में मूव करोगे, इसका नाइट मोड बहुत अच्छे से वर्क करता है। जब फ्रेम में बहुत ज़्यादा लाइट्स होती है तो थोड़ा सा फ्लेयर इफेक्ट हमें ऑलमोस्ट सभी आईफोन्स में देखने को मिलता है। iPhone 15 में इस फ्लेयर इफेक्ट पे काम किया है, अब थोड़ा सा कम देखने को मिलता है। बट अगर इस इशू को हम थोड़ी देर के लिए इग्नोर करें तो आप रियलाइज़ करोगे कि पिक्चर्स में सबसे बेस्ट बात है कि लो लाइट में कैप्चर करने के बाद भी पिक्चर्स में नॉइस नहीं है, डिटेल्स इनफ है एंड ओवरऑल जो कलर कॉन्ट्रास्ट है वो क्लोज टू रियलिटी है। बहुत ज़्यादा बूस्टेड कलर्स नहीं है, कोई रेडिश टिंट नहीं आ रहा फालतू का। थोड़ा सा फ्लेयर इफेक्ट है वो मैनेज कर लेना, कभी-कभी लाइट्स उतने अच्छे से कंट्रोल में नहीं रहेंगी, हल्की हल्की ओवर एक्सपोज हो जाएंगी, तो ये एक इशू है। अब अगर आप एक कंटेंट क्रिएटर हो, 2024 में नया यूट्यूब चैनल स्टार्ट करने का सोच रहे हो या 2023 में आपने चैनल स्टार्ट करा था और आपको कैमरा अपग्रेड करना है, आप एक ऐसे पर्सन हो जिसको व्लॉगिंग करनी है और स्मार्टफोन प्रेफर करते हो, उस केस में iPhone 13 रिकमेंड करने का मेन रीज़न, 4K videos record करो 30 FPS, 60 FPS पे बहुत अच्छी स्टेबलाइजेशन देखने को मिलेगी, वीडियोस काफ़ी शार्प रिकॉर्ड होती है, अच्छे कलर कॉन्ट्रास्ट के साथ आपको वीडियोस में अच्छी डायनामिक रेंज देखने को मिलेगी। और जब आप ये 4K videos record कर रहे होगे 10 मिनट, 15 मिनट, 20 मिनट, तो ये एक ऐसा फ़ोन है जो हीट भी कम होगा एंड बैटरी बैकअप भी अच्छा देगा। अब ये थी सारी पॉजिटिव चीज़ें iPhone 13 के बारे में। सिर्फ दो नेगेटिव पॉइंट्स हैं। अगर आपकी प्रायोरिटी कुछ उस तरीके की है तो भी मैं आपसे अग्री करूंगा कि हाँ, उस केस में आप इस फ़ोन को इग्नोर कर सकते हो। पहला, आपको फ़ोन चाहिए जिसमें रिफ्रेश रेट 120 हर्ट्ज़ हो, तो यहाँ पे थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ जाता है आईफोन के साथ कि 60 हर्ट्ज़ की डिस्प्ले मिलती है। सेकंड, कुछ लोगों को चार्जिंग स्पीड थोड़ी सी स्लो लग सकती है। मेरे लिए ये मेन कंसर्न नहीं है बिकॉज एक बार ये 100% चार्ज हो जाए तो बैटरी बैकअप बहुत अच्छा दे देता है।
और charging speed to be very honest, जो बैटरी कैपेसिटी है तीन हज़ार दो सौ पचास एम एच के अराउंड है, तो अच्छा मतलब जल्दी चार्ज हो जाता है। कोई पाँच हज़ार एम एच की बैटरी नहीं है कि ट्वेंटी वॉट के चार्जर से लगाई और पूरा पूरा दिन दो दो तीन तीन घंटे लग रहे हैं, ऐसा भी नहीं है। थोड़ी सी स्लो है बट एडजस्ट आप कर सकते हो। अगर ये दो तीन चीज़ें आप एडजस्ट कर लोगे तो आप एक best camera phone with best battery backup, best software experience and best performance के साथ अंडर फोर्टी थाउजेंड इस फ़ोन को 2024 में परचेज कर पाओगे। लोग पूछ रहे होंगे फ़ोन का प्राइस ज़्यादा है, फोर्टी थाउजेंड के अंडर कैसे परचेज करेंगे? दो तरीके हैं। पहला, आप अगर इस फ़ोन को सेकेंड हैंड परचेज कर सकते हो तो एक साल पुराना थर्टी एट थाउजेंड के अराउंड मिल जाएगा, बैटरी हेल्थ होगी 90 से 91%। बट अगर आपका करंट फ़ोन अभी ठीक परफॉर्म कर रहा है तो फिर सेकेंड हैंड पे जाने की ज़रूरत क्या है मेरे दोस्त? आप सितंबर एंड तक वेट कर लो। फ्लिपकार्ट बिग बिलियन डेज में iPhone 13 का one twenty eight G B model thirty seven thousand rupees के अराउंड मिलने वाला है और ये बात ऑलमोस्ट कंफर्म है, हम सबको पता है कि इस बार iPhone 13 का प्राइस फोर्टी थाउजेंड रुपीज़ से नीचे जाने वाला है। अब आप ही मुझे बताओ नीचे कमेंट करके, 2024 में आपको भी पता है कि OnePlus 12R launch होना है और भी अलग-अलग स्मार्टफोन ब्रांड्स हैं जो इस प्राइस सेगमेंट को टारगेट करने वाले हैं, बट क्या कोई ऐसा एंड्रॉयड स्मार्टफोन होने वाला है जिसका कैमरा और बैटरी बैकअप हमें फोर्टी थाउजेंड रुपीज़ के प्राइस सेगमेंट में बेस्ट मिल जाए, और बेस्ट ना भी मिले तो iPhone 13 के साथ एटलीस्ट कम्पीट कर पाए? मैं भी देखना चाहूँगा, because मेरे अकॉर्डिंग ये 2024 का Best Camera Phone होने वाला है अंडर फोर्टी थाउजेंड रुपीज़। उम्मीद करता हूँ कंटेंट इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो। पोको एम सिक्स को लेके बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन चल रही थी, अब वो कंफ्यूजन क्लियर हो गई है, तो उसका रिव्यू भी मैं अपलोड कर दूंगा। मुझे समझ में ही नहीं आ रहा था कि उस फ़ोन को रेकमेंड करना है या नहीं, तो वो कंफ्यूजन अब क्लियर हो गई है। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, till then you guys have a great day.